हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम आपके लिए लाए हैं एक न्यू लैग फिक्स कॉन्फिग जो कि अल्ट्रा लैग फिक्स कॉन्फिग है। तो गाइस इसमें फुल वीबोट आदम कॉन्फिग और वी स्किन कॉन्फिग है। तो गाइस जो इनकी डाउनलोड लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। आपके पास कोई ऐड नहीं आएगी, कोई स्किप अप ऐड नहीं आएगी, डायरेक्ट डाउनलोड होगी। और गाइस अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो अपने फ़ोन का मॉडल और रैम ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में, ताकि हम उसको कॉन्फिग में ऐड करवा सकें। और गाइज अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं वो हंड्रेड परसेंट वर्क करती है, कोई ऐसी टिप या ट्रिक नहीं है जो वर्क ना करे। और गाइज मेरे फ़ोन की रैम दो जी बी है और एंड्रॉयड फाइव पॉइंट वन है। देख सकते हैं मेरी गेम कितनी स्मूथ चल रही है। आपकी गेम भी बिल्कुल ऐसे ही स्मूथ चलेगी, कोई भी लैग नहीं आएगा, कोई भी इशू नहीं आएगा। और गाइज अगर आपको बहुत ज़्यादा स्मूथ परफॉर्मेंस चाहिए, बिल्कुल भी लैग नहीं चाहिए, तो फिर आपने फुल वीबोट आदम कॉन्फिग को यूज़ करना है, क्योंकि इसको हमारी वेबसाइट ने बहुत ज़्यादा मॉडिफाई किया हुआ है। इससे जो आपका लैग होगा वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। आपकी जो स्नाइपर का एम होगा, आपकी शूट का एम होगा, वो बिल्कुल स्मूथ होगा। जैसे एनिमी सामने आ जाता है तो लैग हो जाता है, ऐसा कोई भी लैग नहीं होगा आपके पास। ऑटो बैक, लेट लो भी जैसे प्रॉब्लम्स आते हैं वो भी आपके बिल्कुल फिक्स हो जाएंगे। गाइज आपने वीडियो को एंड तक देखना है, सारे स्टेप्स को फॉलो करना है, तो जो आपका लैग होगा वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। और गाइज मैं आपको अभी दिखा भी दूंगा कि आपने कॉन्फिग को कैसे अप्लाई करना है, तो आपने वैसे ही अप्लाई करना है उसको, सारे स्टेप्स को फॉलो करके, तो आपका लैग होगा वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। आपके पास भी कोई भी लैग नहीं होगा, कोई भी इशू नहीं होगा। ये देखें अभी एनिमी भागते हुए भी आ रहा है तो भी कोई लैग नहीं होगा। बेशक ग्लू वॉल्स लगाएंगे आप तो भी कोई लैग नहीं होगा। ये देखें स्नाइपर का भी कोई लैग नहीं हो रहा। आपके पास बिल्कुल भी लैग नहीं आएगा, आपकी गेम बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। आप कोई भी कॉन्फिग यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप वी बोर्ड कॉन्फिग को यूज़ करें।
तो गाइस सबसे पहले मैं आपको अपने फ़ोन की रैम दिखा देता हूँ। तो अबाउट फ़ोन में जाएंगे, यहाँ देख सकते हैं मेरी रैम दो जी बी है, एंड्रॉयड फाइव पॉइंट वन है। इसके बाद आपने वहाँ चले जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फिग फाइल्स रखी हो। मैंने यहाँ पे रखी हुई है। हमारे पास तीन से छः जी बी रैम वाली कॉन्फिग है, पाँच सौ बारह से one point five G B RAM वाली कॉन्फिग है और आठ सौ एम बी से दो जी बी रैम वाली कॉन्फिग है। आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपने करना कि आपने एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट कैसे करेंगे, किसी भी रार एक्सट्रैक्टर से इनको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो इसको ओपन करेंगे। आपने वहाँ चले जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फिग फाइल्स रखी हो। मैंने यहाँ एस डी कार्ड में यहाँ पर ये कॉन्फिग फाइल रखी हुई है। तो गाइज़ अब आपने देख लेना है आपके फ़ोन की रैम कितनी है। मेरे फ़ोन की रैम दो जी बी है, इसलिए मैं दो जी वाली को एक्सट्रैक्ट करूँगा। तो दो जी वाली पे टैप करूँगा और एक्सट्रैक्ट हेयर कर दूंगा। तो गाइज़ ये भी एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। हमारे पास वी बोट आदम कॉन्फिग है और वी स्किन कॉन्फिग है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्मूथ गेम प्ले चाहिए, बिल्कुल भी लैग नहीं चाहिए, तो फिर आपने वी बोट कॉन्फिग को यूज़ करना है। तो गाइज़ ये एक्सट्रैक्ट होगी। अब आपने बैक करना है, आपने वापस नहीं जाना है फाइल्स में, ठीक है। फाइल्स में एक बार जाने के बाद बैक करना है, वापस जाना है, ये दोनों कॉन्फिग फाइल्स आ जाएंगे। V bot lag fix config, V skin lag fix config, तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपने करना क्या, आपने जाना है इंटरनल स्टोरेज में।
इंटरनल स्टोरेज एंड्रॉइड डाटा, यहाँ जाने के बाद आपने स्क्रॉल करना है, com dot D T S dot free fire को ढूंढना है, इसको ओपन करना है, फाइल्स को ओपन करना है, कंटेंट कैचे को ओपन करना है और ऑप्शनल को यहाँ से कट कर लेना है। इसको कट करने के बाद आपने वापस वहीं जाना है मेरी कॉन्फ़िग फाइल्स में, ठीक है। मैं बैक करता हूँ, एस डी कार्ड में मैंने यहाँ पे कॉन्फ़िग फाइल रखी हुई है। तो गाइस अब आपने देख लेना है आप कौन सी कॉन्फ़िग लगाना चाहते हैं। अगर आपको स्मूथ गेम प्ले चाहिए, बिल्कुल भी लैग नहीं चाहिए, तो फिर आपने वी बोर्ड कॉन्फ़िग को यूज़ करना है। इसमें आपके जो क्लोथ्स हैं वो डिफ़ॉल्ट हो जाते हैं। तो हम वी बोर्ड पे टैप करते हैं, कॉम डॉट डी टी एस पे, फाइल्स पे, कंटेंट कैचे पे और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं ऑप्शनल को। ये पहले पेस्ट हुआ हुआ है तो आपने कंफर्म कर देना, ये रिप्लेस कर देगा अभी। गाइस ये रिप्लेस हो गया, अब हमारा सारा काम हो गया, सिर्फ थोड़ा सा काम रह गया। तो आपने करना है कि आपने वापस जाना है इंटरनल स्टोरेज में, इंटरनल स्टोरेज एंड्रॉइड डाटा, यहाँ जाने के बाद com dot D T S dot free fire को ढूंढना है और इस पर टैप करके डिलीट कर देना है। और गाइज अब आपने यहाँ पर वो वाली कॉन्फ़िग फाइल पेस्ट करनी है जो मैंने आपको दी है, जो आपने डाउनलोड की है। तो हम वापस जाएंगे एस डी कार्ड में यहाँ पर। तो गाइज जो, जो ऑप्शनल वाली फाइल थी हमने वो वी बोर्ड कॉन्फ़िग में पेस्ट की थी, इसलिए हम इसको ओपन करेंगे, com dot D T S dot free fire को यहाँ से कॉपी कर लेंगे। इसको कॉपी करने के बाद आपने वापस जाना है internal storage, internal storage Android data और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है। तो गाइज जो हमारी लैग फिक्स कॉन्फ़िग है वो पेस्ट हो रही है, जो हमारा लैग होगा वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया होगा। और गाइज अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं वो हंड्रेड परसेंट वर्क करती है, कोई ऐसी टिप या ट्रिक नहीं है जो वर्क ना करे।